कि एसे ही क्यों सिखाना चाहिए इस तरह के जो सवाल है सिखने सिखाने को लेकर उन पर थोड़ी सी बाच्चित क्यूंकि समय हमारे पास लगभग डेड़ घंटे का है तो जिसमें से 10 मिट हमारे जा चुके तो एक गंटा 20 मिनट में कोशिश करेंगे कुछ एक ऐसी बात करने कि जिससे कुछ एक समझ बन रही हो और कुछ सवाल तो जनरेट होई रहे हूं तो अगर वो सवाल भी जनरेट हो जाते हैं तो भी मदद मिलेगी और उन सवालों पर हम लोग अन्या मंचों पर बादचीत भी करबा रहे होंगे तो मैं यह अश्वेंद सिंगरावद हूं मैं जएरा दून उत्राखंड में कारे रत हूं अजीम रेंदी फांडिशन में और गणित विशे मेरा interest का विशह है मेरी बहुत बड़ी योग के ताए मेरी इसमें नहीं है लेकिन मेरा इसमें interest है तो शुरुवात करते हैं कुछ सब्विताओं के साथ है यह जानने की कोशिश करते हैं कि यह जो संख्याओं के साथ आज हम खेल पा रहे हैं यह खेलना कैसे संभभ हो पा रहा है या इससे शुरुवाती दौर में किस-किस तरह की संख्या पद्दतिया रही हैं जिनके चलते आज की दाश्मिक पद्दती ने अपना एक सार्व भौमिक रूप लिया है तो जैसे अगर हम इसको देखने की कोशिश करें तो कुछ एक सब्दताओं के बारे में ही मैं ठोड़े-तोड़े समय में बातित रहना चाहूं में जैसे अगर हम यह देखने की कोशिश करें कि एजिप्ट जो की काफी पुराने सब बिताओं में एक है वहाँ पर संख्या पद्धती किस तरीके से देखी जाती थी तो उसके कुछ जो भी परमाण हमारे पास मौजूद है आज की तारीक में उन में से कुछ परमाणों को मैं यहाँ दिखा रहा हूं शायद आप लोगों को अपने मोबाइल पर या जो साथ लैपटॉप में देख रहे हैं उनको दिख रहा होगा तो यह कुछ चित्र हुआ करते थे एजिप्ट में जिनकी मदद से वह संख्याओं को दर्शाय करते थे अगर आप देखे तो एक दस सौ हजार है ना दस जार लाग ऐसे उनके नाम कुछ और हुआ करते थे यह अभी जो नीचे नंबल लिखें यह आज के संदर्बों के हिसाब से लिखे गए है और जो मैं एक दस हजार सो यह बोल रहा हूं यह आज के संदर्बों में यूज होने इस्तिमार होने वाले शब्दों के संख्या नामों के साथ मैं इसका प्रियोब कर रहा हूं तो अगर देखे कि वो उसको लिखने का तरीका अगर हम गौर करें तो एक जो जैसा बनावा है जो सौ को दिखाता है और उसी के बगल में जो हजार को दिखाता है तो हमको तीन हजार दिखाने तो तीन वैसी आकरितियों को बनाना होता था और अगर हमको 200 दिखाना तो 100 के लिए प्रियोग होने वाली आकरिति के दो आकरिति को उठा के रखना होता है अगर हम इसको देखें तो इसको लिखने का तरीका कुछ इस तरीके का जो आपको दिख रहा है ऐसा भी हो सकता था या इसको ऐसे भी लिखा जा सकता था या किसी और तरीके होता था तो जैसे हम देखते हैं अच्छा यह अगर ऐसा बनके हमारे सामने आ रहे तो तीन इस तरह के चित्र यानि दीन हजार को दो है तो फिर दो सो तो तीन हजार दो सो करके के समझ में आते हैं तो यह इस तरह की कि सब्वेता में ऐसे कुछ-कुछ उस समय प्रयोग करते संक्याओं को ऐसी अगर देखें तो यह एक संक्या और है नीचे जो की 54 को दर्शाती है जिसमें पांच-दस हैं और एक-एक के चार हैं तो अब यह जो चववन हैं इसको अगर लिखना देखें इसका लिखना पढ़ना देखें तो वह इस परकार से भी स्विकारे था तो आगे लिखें पीचे लिखें बीच में तीन चार डंडिया डाल दे तो वह सभी स्विकारे था क्योंकि इसको पढ़ने का तरीका इन सबको जोड़कर समझना था उसको पढ़ने का तरीका जोड़कर पढ़ने का तरीका था तो इसी लिए इस सब्यता में इस इस तरह की प् तरह वाख करती थी तो जैसे बैबिलोनियन की सब्वेता है वहाँ पर भी कुछ संकेत वाख करते थे यहां अगर हम देखें तो यहां पर इजप्ट मेहें हैं अगर आप देखेंगे तो 10 की घात में नए सिंबल आते थे जशारणा तेरगी 10 की घात 7 के लिए एक नया सिंबल होगा दस की गात आठ के लिए एक नया सिंबल होगा वहीं अगर हम बेबिलोनियन को देखे तो ये एक और उसके बाद फिर ये जाके साथ पर अपने लिए एक नया सिंबल या दस पर एक सिंबल दे रहा है और फिर साथ पर जाके एक नया सिंबल दे रहा है औ किस तरीके के संकेत हुआ करते थे वो संकेत किस तरीके से लिखे जाते थे और उनके लिखने का जो तरीका था उसका जो खास तरीका उन्होंने अपनाया था स्विकारे था उस सब्वेता में तो उसके पीछे के कारण क्या थे तो अगर हम देखें तो ये हमारे सामने इस सब् तो संख्यांकों का जो इस्तिमाल करा है वो बहुत ही एबरप्ट है किसी को आगे किसी को पीछे कभी भी कैसे भी रख सकते हैं क्योंकि उद्देश से खाली यह कि कैसे इनको जोड कर पूरा का पूरा संख्या भाव समझा जाए तो बेविलोनियन की सब्विता और आगे बढ़ते भी रहते थे इसी प्रकार चीनी सब्विता को अगर हम देखने की कोशिश करें तो चीनी सब्विताओं में भी अलग अलग चिन अगर आप यहां पर देखने की कोशिश करें तो चार का चिन अलग है पांच का अलग है छे का अलग है शायद इसके तरक उनक नो इन सब के चिन जो हैं इनके जो संक्यताइग है तो यह संख्याँक हैं तो यह संख्याँक बिल्कुल ही अलग-अलग तरhe की आकटियों के साथ आते हैं इनको भी लिखने का तरीका गरम देखे तो यह भी वैसे था जैसे बेविलोनियन और आपकी इजिप्ट की संख्या प्रहनेा दीका था और अगर देखने की कोशिश करें और इस संख्या अगर हमसे अलगा कि इस संख्या को भी अगर अगर बोत करने की कोशिश करेंगे दो जरू पो दर्शातिंगी इस सो नकीको और यह advisor यह 10 ठीज हो गया कि जो चार का चिन है तो यह चार है तो यह नहीं कि अगर हम इसको जोड़ कर देखने की कोशिश करें तो दो सो तीस और चार चौटीस मैं फिर से कहा रहा हूं कि इनके संख्या नाम चीनी सब्वेता में कुछ लेकिन मैं आज के संदर्वों के इसाब से नामों को ले रहा हूं तो यह दो सो चौटीस को दिखाता हुआ एक संख्या करनी रूपड़ है तो इस तरह के सागर हम देखे तो यह तीन सब्वेता हैं जो हमने देखी हैं इन तिनों सब्वेताओं में हमको संकेत बहुत ज्याद दसथाजार फिर शायद उसके आगी जब बढ़ेंगे तो लाग, दस लाग, ऐसे आगे जैसे इसे बढ़ते जाएंगे वैसे वैसे नए संकेतों को हमको लाना होगा, उनको बनाना होगा और उनको समझना होगा यह तीनों सब्विताओं में हमने इस तरीके से देखने को मिलता है इससे आगे अगर हम देखने की कोशिश करें तो एक सब्विता जिसको हम आज भी इस्तेमाल करते हैं अपने लिखने पढ़ने के दोरान वो है रोमन सब्विता के संखेतां संक्याक तो रोमन सब्पेता में अगर हम देखने की कोशिश करें तो कुछ इस तरीके से हैं, एक के लिए एक चिन है, पांच के लिए एक चिन है, दस के लिए है, पचास के लिए है, सो, पांचो, हजार ऐसी आगे बढ़ते जाते हैं। और इन चिन्नों को अगर हम कहें कि कैसे संख्या को लिखा जाएगा, कैसे बढ़ा जाएगा, तो आपको पता है कि दो अगर लिखना है, तो एक वाली दो डंडिया होंगी, तीन लिखना है, तो एक वाली तीन डंडिया होंगी, चार लिखना है, तो चार लिखने के लिए एक नियम आ जाता है नियम ये आता है कि चार लिखना है तो पांच का जो सिंबल है उसके बाई और हमारी तरफ से गर हम देखते हैं तो उसके बाई और एक आता है तो यानि कि वो एक घटाएगा तो पांच में से एक के घटने पे जो संक्या परात होती वो चार तो चार का जो न एक कम नौ का मतलब यह हो गया कि दस से एक कम जो है तो उसके लिए क्या करेंगे कि दस का जो चिन है उससे बाइं और हम लोग एक का चिन लगा देते हैं ताकि हमको पता लगे कि हमको यह जो चिन है इसको घटाना है उसमें से तो इसी प्रकार आगे बढ़ते बढ़ते जब चलते हैं तो यही इसका उप्योग होतावा दिखता है इस पूरी संप्यता में अगर मान लीजिए ये एक संख्या लिखी गई है और इस संख्या को अगर हम पढ़ने की कोशिश करें तो चुंकि ये नाईयोर को बढ़ा है तो इनको जोड़ते वे बढ़े जाएगा तो पच कैसे लिख दूं इसका बिल्कुल लुटा लिख दूं तो ये संख्या अवैद हो जाती है अवैद यानि कि अब इस संख्या को पढ़ने का नियम रोमन सप्यता में नहीं मिलता उन्होंने ऐसा कोई नियम इसके लिए बनाया है नहीं तो उसके जो नियम थे उसके नियमों क अगर हम समझने की कोशिश करें तो वो नियम किसी एक सिंबल का कितनी बार प्रियोग किया जा सकता है और उसके बाद नए सिंबल के आने से पहले उस सिंबल का उस नए और नए सिंबल के बीच में किस तरह के अंतर संबंदों को देखा जा सकता है वह उसके आगे बढ़ा जा सकता है ये इन सब बातों को लेकर कुछ रोमन सब्यता के अपने नियम बनते थे तो यहाँ पर जोड़ना भी है घटाना भी है और संख्याओं को संख्यांकों को लिखने का जो तरीका है वो भी स्पैसिफिक है यानि कि उस पे भी नियम लागू होते हैं कि दाइयों लिखें हैंगे तो यह हो जाएगा यानि कि किसी भी संक्या में पढ़ने के लिए हमको बीच की बड़ी संक्या के दाएँ और बाएँ और के अए संख्याओं को देखना होता था जिसके कारण हमको पता चलता था कि Bowl गटाना है किस तरीके से हमको समझना है तो यह जो एक प्दती है ये पदती अभी तक की जो तीन बाकी हमने सब भिताओं पर समझने की कोशिश करी उससे अलग थी क्योंकि यहाँ पर संख्यांकों की जो स्थिती है जहाँ पर वो है वह महत्पूर हो जाती है उनका मान भी महत्पूर हो जाता है और उनकी स्थिती भी महत्पूर हो जाती है कि ये जो भी संक्याओं का इतिहास रहा है लिखने का उस पूरे इतिहास में दो तरह के नियम देखने को मिलते हैं एक नियम तो वो लगता है जिसमें की अंकों के इस्थान पर आधारित नियम जैसे हमने देखा रोमन, तो वहाँ पर इस्थान भी में रखता है पूरा का पूरा, और एक दूसरा वो लगता है, जिसमें की हम कह रहे हैं, कि अंकों को जोड़कर जोड़ने पड़ आधारित वहां का नियम काम करता है, वहाँ पर संख्यानक का प्लेस्मेंट उसका स्थान कहां पर नहीं है इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता है क्योंकि वहाँ पर उनको कुल मिलाकर जोड़नाई होता है अपनी सुवीदा के लिए कोई बड़े संख्यानकों को एक साथ कर देशोट हो लगाए छोट को लगाए तो अपनी आसानी के लिए वह किया जासिकतां पर उस से संख्या पढ़ने के सहस्ता कोई गलत नहीं माना जाएगा गर उसकों चेंज करदें उसको बदलने पर गलत का भाव नहीं बनेगा क्योंकि वो पूरा का पूरा समझ हमको संख्या की देता है तो संख्याओं के एदियास में अगर हम देखे तो ये दो तरीके के जो प्रचलन में देखने को आए नियम तो इन नियमों के साथ ही हम लोग कारे करते आते थे और यही नियम ज्यादा तर समय में रहे और इनी नियमों के चलते एक लंबा समय इनी नियमों पे काम करते करते गुजरा जोर घटा गुणा भाग इनी पे करते हुए काफी समय बीता अब अगर हम देखें इस बात को कि यह जो भी सब्बिता हैं हमने देखी है तो इन सब्बिताओं में जो भी बात्चीत है जिस तरह के नियम है उनकी सीमाएं क्या है ऐसा क्या है कि जो वो जो संख्या पत्यती इस्तिमाल करती थी सब्बिता उसमें वो संभावनाय नहीं दिखती हैं सीमाओं को हम ऐसी समझते हैं शायद कि जो कि उसके हद में नहीं आती है तो एक तो ये समझ में आता है कि इसमें बहुत ज़्यादा नियम है जिनकों की हमको याद करना होगा नियम है अच्छा दाएं जाएगा तो इतना हो जाएगा बाएं जाएगा तो इतना होगा इदर चलेगा तो घटना होगा इदर वो तब बढ़ना होगा इतनी बार किसी एक ही संकेत का प्रियोग होगा और इतने से बढ़ने पर इसका इससे बड़े वाले संकेत के साथ का संबंद फिर इस्तापित किया जाएगा तो ये नियमों को याद करना बहुत जादा इसमें देखने को मिलता है किस तरीके से संख्यांकों को दर्शाया जाए तो संख्यांकों को भी याद रखना पड़ेगा जैसे अगर हम देखें तो जितने भी हमने अभी जग सब बिताओं को देखा सरसरी तौर पे तो उसमें अगर हम देखे तो कहीं पे एक, दस, सो, हजा, दस, जार, लाग, दस, लाग, इनके लिए अलग-लग संकेत हैं चाइनीज में अगर हमने देखा तो एक से लेके नौ, फिर दस, सो, हजा, दस, जार, ऐसे करके अलग-लग संकेत हैं तो बहुत सारे संकेत हैं जिनकों की हमको याद करना पड़ेगा और वो सारे के सारे संकेत को याद करके फिर हमको संक्षाओं को लेना पड़ेगा एक सबसे महत्वपून बात जो कि इन सभी सब्विताओं में देखने को नहीं मिली वो महत्वपून बात ये है कि इन सभी सब्विताओं की सीमा में ये आता है कि ये सब्विताओं में जो लिखने का तरीका है संक्याओं को उसमें बड़ी से बड़ी और छोटी सी छोटी संक्या को नहीं बताए जा सकता हम ये कह सकते हैं इसमें कि अच्छा जैसे जो भी सब् तो हम कहेंगे एक और सबसे बड़ी कौन सी होगी तो वो हमको देखना पड़ेगा कि हमारे पास अंतिम संख्यांक कौन सा है जिसके चलते हम लोग उन संख्याओं को पढ़ सकते हैं आगे बढ़ा सकते हैं तो वो फिर उस तरह की बड़ी संख्या देखने को मिलती है लेकिन चोटी में अगर हम कहें क्या एक से छोटी संख्या के लिए कहीं पे कोई जगा बनती है क्या तो शायद नहीं तो यहां पर कुछ सीमाएं देखने को गिलती हैं तो यह सीमाएं वो हैं जो कि जिनोंने की गनित में इंट्रेस्ट या रुची रखने वाले लोगों को इस और के समझ में आती है फिर अच्छा इसके इतार अगर हम देखने की कोशिश कर तो कई सब्सक्राइब ऐसी भी थी जो जिनके और भी अलग लग तरीके थे जैसे माली जी इंका की यह क्यूपी पद्द्द यह जो तो यह डोरी रहती थी इनमें नौट बांते थे गांड बांते से और उसके हिसाब से काउंट करते थे की सब्सक्राइब क trafficking है क्या है कैसी है या कहीं कहीं पर अगर ममोंने पापवान यूगिजिणी जो हमारी जगह है वहां के जय दन जाते के लोग शब्दों को इस्तिमाल करते थे उर्पन उकोसा उकोसा उर्पन त़ यए पैटर्न है उकोसा उकोसा दो दो आगे तो यानि चार और इस तरीके से वो पूरी की पूरी पद्धती आगे बढ़ती है एक और बड़ी इंट्रेस्टिंग इसी में जनजादी समूव में संख्याओं की समझ को लेकर देखने को मिला तो अपनी बॉडी पार्ट्स को कैसे इस्तिमाल करत है नाम तो वह वही लेते थे और पन उकोसा और यह सर लेकिन अगर हम देखे तो उनकी संख्याओं कैसे चलती थी तो अंगूटे से शुरू करते थे सीधे हाथ के और एक दो थीन चार पांचे साथा नोदर 27 और ऐसे इसी के आधार पर फिर आगे बढ़ते वे संख्याओं को बुनते थे तो यह एक इंट्रेस्टिंग चीज थी इसलिए इसको आपसे शेयर करने के लिए कि ऐसा भी प्रियोग सब्यताओं में हुआ है जिसके चलते हम लोग आज की जो परिस्तिती यह आज की परिस्तिती कई हजार वर्षों की एक बड़े संगर्ष का परिणाम है इस बात को समझें इसलिए यह भी हम इसको साजा कर रहे हैं अगर हम इसको और देखने की कोशिश करें कि अच्छा यह जब पूरी चुनोतियां चल रही थी इस तरह की सीमाएं कुछ चारी थी तो अन्ने सब्यताओं में फिर यह शुन्ने जैसी चीज आई कहां से किसके दिमाग में इस तरह की बात आई होगी कि अच्छा यह शुन्ने जैसा भी कुछ होना चाहिए यह शुन्ने नहीं है तो फिर उसको लगा कि अगर शुन्ने हो तो क्या हो कुछ सब्यताओं इस तरह का प्रियोग करती थी जैसे कि अगर हम यह देखें कि इजिप्ट की सब्यता में जो संकेतांक हम इस्तिमाल करते थे उन संकेतांकों में मान लीजे एक हजार तीन लिखना होदा था तो एक हजार का सिंबल हमारे पास होता था तीन के लिए भी हमा ज्यादा कुछ नहीं सोचते तो केते थे यार यह तो जोड कर आना है तो इसको तो करी लेंगे लेकिन आगे चलके जैसे जैसे एजिप्ट की सब्विताओं में बढ़ते गए तो उन्होंने उसके लिए कुछ स्पेस निकालना शुरू करा बीच बीच में गैप देना जैसे-जैसे सब्विता प्रोग्रेस कर रही थी, वैसे-वैसे यह समझ में आ रहा था कि क्या चीज है जो कि जिसकी कमी इस पूरी पद्दती को एक सीमीत संदर्वों तक ही रख पा रही है तो इजिप्ट की जो पूरी सब्विता थी उसके संख्यांकों में फिर बदलका होना और उनके बीच में कहीं जगा को देना ताकि वो जगा किसी चीज की अनुबस्तिदी को बता पाए तो वो एक स्पेस देखने को मिलता था लेकिन इसके साथ अगर हम देखे हैं हिंदू-अरेविक के सिस्टम को देखने की कोशिश करें कि यहां पर किस तरीके की चीज़ें चलती थी या इस बात को भी समझने की कोशिश करें कि यह जो शुन्य था यह किस रूप में उभरा कैसे इसका इसका इस्तिमाल किया गया तो कुछ एक तथे हमारे पास अभी मौजूद एससे और तो अब वो उसको शुने मानते थे या नहीं मानते थे लेकिन वो इस सिंबल का प्रियोक करते थे तो अभी उसको लेके थोड़ा सा एक एक तर्क वितर्क अभी भी जारी है तो कई लोगों का मानना ही है कि वो जो जैसा लिखा रहता था उसको आउडन कहते हैं उसका अर्थ ह तो जो बाकी लोग कहते हैं कि नहीं डी यह तो ओम्री कौन था और उम्री कौन मतलब 60 युन्यानी भाषा में जो 70 लिखने का तरीका था उसमें उसका प्रयोग होता था तो वो शूने नहीं था वो ऐसा कहते है वो JOHN को लिखने के एक संकेतांग का समूँ के तोर पे उस तरीके से दिखता था तो इस तरह की एक बात्चीत देखने को मिलती है जो की importantly ये तो जाहिर कर देती है कि कहीं न कहीं शून्य को लेकर एक अच्छा खासा संगर्श पूरे इतियास में गडिंस के इतियास में रहा है अगर हम इसको देखें कि अच्छा ये आया कैसे किसने लाया तो एक बात जिसको की लगबद सारी दुनिया ने इसको अपने इस तरह पे स्विकारा है तो वो ही कहते हैं कि इसका श्रे भारत के पास आता है तो शून्य को अगर हम कहें कि शून्य को इस्थान धारक के तौर पे देखें तो आज से बहुत सार परे दोजार दोसो एडी में से भी पहले शून्य के बदले एक बिंदू का इस्तिमाल हुआ करता था अब उसके बाद फिर शून्य को देखा जाये तो उसका पूरा का पूरा श्रे आरे भट के पास आता है लेकिन हमारे पास कुछ तथ्या ऐसे भी देखने को मिलते हैं कि 650 एडी के करीब शून्य एक संख्या की तौर पे भी आने लग जया था तो यह कुछ तथ्ये हैं और इन तथ्यों में हम और ज्यादा जितना पढ़ते जाएंगे जितना देखते जाएंगे तो यह तथ्ये हमको और इंट्रेस्टिंग फैक्ट और तथ्यों की ओर ले जाएंगे और बज़दार हमको अपनी गनित की यह पूरी पूरा पूरी जर शुन्ने और बाकी संक्रियाओं के बारे में कुछ बताया है, तो ये कुछ evidence हैं जो बताते हैं कि अच्छा सुन्ने का उदभव किस तरीके से हो रहा था, कहां कहां पर किस तरीके से इसके परियोग चल रहे थे, और सब्विताएं इसमें कैसे अपने आपको इससे जूज रही थी इसकी कमी से जूज रही थी और उससे पार पाने के तरीके निकाल रही थी इस पूरे के पूरे जद्दो जहत के दोरान जब हिंदू अरिबिक सिस्टम का फैला हुआ और कई सब्विताओं ने इस बात को भी समझा कि अच्छा ये शूने जैसी कोई चीज है कोई एक संकेत है उसका जो की मदद करता है तो काफी हजार साल का तो अराम से एक समय काल रहा होगा जिसमें की एक बड़े इस तरह पे चिंतन मनन के बाद एक स्विकारिता इस बात की ओराई कि हमको किस तरह की संख्या पद्दती को अपनाना चाहिए क्योंकि आपको पता ही होगा कि सब्वेताओं का विकास इस तरीके से हुआ है उस पूरे विकास के क्रम में कैसे लेन देन और व्यापार का बढ़ना हुआ किस तरीके से जैसे जैसे हमारे पास विधाएं आती गई हमारे पास जल मार्ग खुलते गए जैसे जैसे हमारे पास अपने अपने यहां की कुछ खास चीजों को व्यापार करने के लिए हम ले जाना शुरू करा तो उस लाने ले जाने के दोरान यह जो समस्याइं रही हों कि अच्छा आप तो कह रहे हूं कि दश तो आपने तो ऐसे लिखा हमने ऐसे लिखा तो ग्यान का लेना देना लेना में सब निर्माण और यह सब चीजें एक साथ होनी शुरू ही थी और इसने एक तरह का एक तरह का अ संवाद पूरे पूरे के पूरे देशों के बीच में इस्तापित करा कि आखिर वो क्या पद्दती हो वो किस तरह की बात हो किस तरह के संकेत हो जिनके जिनके प्रियोग से हम सभी लोग थोड़ा सरलता के साथ एक दूसरे के साथ बात कर पाएं थोड़ी सहस्ता हमाले बने हमारे सामन प्रफिजिए ने जो अपने सब्विताओं की सीमाई दिख रही हैं, इन सीमाओं से कैसे पार पाएं, तो इस तरह की चीजें बहुत सालों तक डिसकुशन में चलती रही, कई तरह की बाद-विवाद होते रहे, गड़ी तक ये लोग पैदा होते रहे, कई तरह की सवाल- खवाब धर्म आधी चीजों की और जाते थे तो उस समय पे वो वर्जित था धर्म की खिलाख बात करना आज भी हम कई जगह देखते हैं लेकिन उसके चलते हो उनको फिर मिर्ट्यूड अंदर का मिलना कई तरह की पड़तार्णों का मिलना लेकिन उसके बावजूद गणित अपने आप में जीवित रही उसने अपने आपको विक्सित करा अपने आपको विक्सित इस तरीके से करा कि सभी की एक जरूरत बनकर वो उभर के आई गणित ने अपना विकास कुछ इस तरीके से किया तो वो जो विकास था वो पूरा का पूरा विकास इस तरीके से हुआ की दाश हमिक पत्धति पे आके एक लवर की सुईकारिता बनी इस पूरे के पूरे संदर्व के चलते तो अगर हम यह देखने की कोशिश करें कि दाश मिक sophomore पत्धती पे सुईकारिता बनने के कारण क्या थे तो उसके किया खास्यति ते जिसके introducing ये ताश्मिक प्दस्थि कुछ स्विकारिब cautious द॥ तो एक कारण तो ये था कि इसमें महत्र 10 संके थे और इन 10 संके तो काही प्रयोक किया जाना था तो किसी को ऐसा नहीं ता की 1000 के बाद लाक लिखना आथ तो उसका कोई नया संकेत आंक होगा और स्केतांग को भी लाग का भी याद रखना होगा, साठ का याद रखना होगा, साठ की गाद दो, साठ की गाद तीन, इन सब के हमको संकेतांग याद रखने होंगे, है न, तो वो उस तरहेके से, नहीं था, इसमें केवल दस संकेत थे, और इन दस संकेतों के मदद से ये पुरी की पुरी पत्त अगुछ हमने यह चीजों को मान लिया जैसे अग जैसे मान लिया और नियम यानि कि हम यहाँ पर बात कर रहे हैं अंग्रेजी में अगर हम कहें तो रूल्स थे कुछ और कुछ ध्र Main पद्दती यह दसकी घात में बढ़ेगी या घटेगी तो दसकी घात में बढ़ना और दसकी घात में घटना इस तरीके से इस तरीके से यह चल रहा था और यह एक नियम के तौर पर इस्टैबलेश था दूसरी चीज जिसको अगर हम देखें कि यह संक्या का बनना होगा कैसे तो यह संक्या का बनना दाएं से बाइं और को बनना होता था तो यह एक कंवेंशन था यह एक आपसी सहमत ही थी जिसके आधार पर यह तैवा कि साहतएं होगा सुनिधाई होगा पाथ सहेकड़ा होगा तो लिखने का तरीका तो ऐसे होगा और इसको पढ़ने का तरीका हम बाइं से दाएं का पढ़ेंगे और अप्वे को ही पढ़के बताएंगे तो ये एक तरीका जिसपे कि आम सहमतिया हैं तो ये कन्वेंशन के तोर पर हमने स्विकार करा तो ये दाश्मिक पद्दिती के दो नियम थे नियम और सहमतियां इसके साथ ही अगर हम ये देखने की कोशिश करें कि इसमें और क्या इसकी खासियत निकल के आई तो जैसे जैसे यह बढ़ता गया है वैसे वैसे हमने देखा कि यह छोटी से छोटी बड़ी संक्याओं के निर्मान करने में यह दस संक्यत हमारे को बहुत मदद कर पारे थे तो आज अगर आप देखें इस दाश्मिक पद्धिती का जो हमाले किसम से वर्दान के तौर पर दिखती है तो छोटी से छोटी संक्याओं आप कहेंगे कितनी हो सकती हो तो और यह आप किस अधार पर कहेंगे तो आप यह कहेंगे कि अच्छा दस की घाद में आप कोई भी सं संक्या हो जाएगी तो ऐसा एक पूरा का पूरा सहज और सरल तरीका हमको दाश्मिक पद्धिती में देखने को मिला कोई कह सकता है कि हम लोग दो अंकों की पद्धिती के साथ भी इसको बड़े बहतर तरीके से कर सकते हैं तो शायद वो भी स्विकारिता के साथ आता है ले कि अगर आपको दो अंकी की संक्या में 50 लिखना है या 115 लिखना है या 1015 लिखना है तो जितने संक्यतों का प्रियोग आप दाश्मिक पद्धिती के अंतरगत करेंगे उससे ज्यादा बार आपको संक्यतों का प्रियोग उस दो अंकों की पद्धिती पे करना पड़ सकता ह तो ये एक तरह की हमारी उपलब्दी रही कई वर्षों के हमारे संगर्ष का परिणाम ये रहा कि हमको दाश्मिक पद्दती हमारे पास आही और उसको हमने स्विकारा और आज भी हम उस दाश्मिक पद्दती के साथ आगे बढ़ रहे हैं इसमें वहत्मून बात ये भी है कि जिस तरीके से दाश्मिक पद्दती का उद्बव हुआ है उस पूरे के पूरे काल का जो सोचना है कि कैसे हुआ होगा वो हमारे लिए संबव नहीं होता हमको तो लगत होने में कई हजार साथ लगते तो ये ये पूरी की पूरी बात्चीत यहां तक की इसले थी ताकि हमको ये समझ में आये कि किस तरीके से एक एतिहासिक परिणाम होते हैं कोई भी विशय एक एतिहासिक संगर्षों का परिणाम होते हैं और उतने डंबे संगर्षों का जो प कि ये जल्दी से समझ में आ जाए ये क्यों समझ में नहीं आ रहा इनको, ये कैसे, ये क्यों, कैसे, और ऐस तरग के और भी सवाल हमारे सामने आते हैं. इस दाश्मिक पद्दती की एक important बात ये भी थी कि इसने शून्य का इस्तिमाल कर रहा था तो शून्य यानि कि किसी भी चीज की अनुपस्तिती को दिखाने का काम कर रहा था तब इस पर हम और भी बात करेंगे पर इसने इसके लिए भी एक जगा बनाई अब ये जो शून्य हमारे पास आया ये शून्य के आने से हमको क्या मिला है ना दाश्मिक पद्दती तो शायद दस चिन कोई और भी हो सकते थे एक है ना तो वो दस चिन्नों को छोड़कर उसमें अगर शून्य आया तो शून्य के होने के कारण हमको क्या फाइदा मिला तो अगर हम किताबों को देखें अपनी अगर हम अपनी किताबों को देखने की कोशिश करें तो किस प्रकार से तो किस प्रकार से ये किताबों में हम पहले प्राकर्तिक संक्याओं से शुरू करते हैं पूर्ण संक्याओं पर जाते हैं पूर्णांग पर जाते हैं कभी कि हमने ये जानने की कोशिश करी कि ऐसा क्यों करते हैं आज के समय में तो हमारे पास जो संक्याओं हैं वो तो पूरी तरीके से सब तरह की संक्याओं का एक समुच्ची हमारे पास है तो आज मी हम ऐसा क्यों करते हैं कि पहले हम प्राकर्ट संक्या पढ़ते हैं फिर पूर्ण संक्या पढ़ते हैं फिर पूर्णांकों की ओर जाते हैं और फिर हम ऐसे करते करते परी में अपरी में और इसके बाद रियर नंबर और इस ओर बढ़ जाते हैं कॉंप्लेक्स नंब करता है वो ही हमारे पूरे के पूरे हमाग में जिस तरीके का फ्रेम गडित का बनना चीए उसको बनाने में मदद करता है तो जैसे देखें कि यह जीरो था तो तो बहुत है कोई म्यूट नहीं है शाहिद शायद विशाखा का ओन हो गया है शायद कोई म्यूट नहीं है शायद अब अब इठीव हो गया है ठीक है तो जैसे अगर हम इसको देखने की कोशिश करें कि अच्छा यह जो जीरो है अब यह जो जीरो है इसका आना तो हमारे ले आसा ने लेकिन यह इसके आने से हुआ और क्या क्या दाश्मिक पद्धिती तो बन गई लेकिन इसने अपने और किस तरह की खासियतें और किस तरह के और किस तरह की सुविधाई हमारे ले लाया और किस तरह के बदलाव हमारे ले लाया तो उसको अगर हम देखने की कोशिश करें तो जैसे जीरो था जीरो आने से पहले प्राकृत संख्याओं के साथ हम काम कर रहे थे प्राकृत संख प्राप्त संख्या या जो भी उनका योगफल होता है वो उन दोनों जोड़ी गई संख्याओं से हमेशा बढ़ा होता है एक लंबा समय इसी विचार के साथ आगे बढ़ा और इसी विचार को माना भी गया क्योंकि ये विचार का इसकी पुष्टी करने के लिए हमारे पास वस्तों होती थी कि द तो अब यह जो पूरी की पूरी पुष्टी करने का काम था यह हो रहा था लेकिन साथ-साथ एक सवाल था जो लोगों को परिशान कर रहा था कि ऐसा क्यों यह जो जीरो वादा मैं कह रहा हूं कि जिसने लोगों को काफी समय तक परिशान कर रहा यह जो अभाव था उस शून्य ने अपने आपको इस्थापित करा एक पद्दती में संख्या पद्दती में वैसे ही वो संख्या पद्दती में आप देखेंगे कि जोड के माइने बदले जोड के माइने कुछ इस तरीके से बदले कि पहले जो हम कहते थे कि दो संख्याओं को जोडने के बाद प्र रहेते कि नहीं वो उससे बड़ा भी हो सकता है और उसके भराबर भी हो सकता है, यानि कि दो चीजों में अगर जीरो चीजें मिलाई जाएं, तो हमें दो ही चीजें प्राप्थ होती हैं, और तो यह एक बदलाव जीरो के कारण आया और जैसी हम देखेंगे और आगे बड़े हमारे पास संख्याएं आई तो उन्हों ने फिर इस जोड की पूरी समझ को फिर बदल डाला और उसने का नहीं ऐसा नहीं होता दो संख्याओं को जोडने पर वो उससे कम भी हो सकता है तो शुन्य ने इस तरह के द्वार खोले जिसने की हमारी पूरी की पूरी गणित को एक नया रास्ता एक नया मार्ग एक नई उड़ जा दी इसी तरीके से गरम देखें, तो शूने के आने के कारण हमको किसी भी चीज़ पे काम करने के लिए एक प्रस्थान बिंदू जैसा मिला, जैसे मान लीजिए, संक्या रेका पर अगर हमको काम करना था, तो संक्यार एक पर oxygen करने के लिए हमको एक प्रास्तान मिंदू जी ऑब उच मुसके इन्हें है Prof. अब क्रास्तान मिंदू कैसे देखा जाए अगर एक था तो एक के पीसे क्या रखाजाए तो वहां कट मार दिया जाया तो पैसे क्यास है लेकिन वहाँ पर अगर हम देखें तो वो जीरो ने उस गैप को भरा और उसने अपने को संख्या रेखा हो चाहे ग्राफ हो या अगर आप भौतिकी को देखें तो भौतिकी में जिस भी तरह के हम लोग ग्राफ को पैरावोलिक को इस्तिमाल करते हैं वो सारी के सारी चीजे जीरो के कि बिना उनका हो पाना थोड़ा सा मुश्किल कारे लगता है कि अभी भी कुछ सवाल ऐसे हैं जिनको लेकर के गणित जूज रही है तो जहां जीरों ने ये बताया कि अच्छा किसी संख्या में अगर शून्य को जोड़ा जाए तो वही संख्या पराथ तो होती है वहीं उसने ये भी बोला कि किसी संख्या में अगर शून्य की गुणा की जाए तो शून्य ही पराथ होता है किसी संख्या से यदि शून्य को घटाया जाए तो वही संख्या पराथ होती है किसी संख्या को यदि शून्य से भाग दिया जाए तो क्या शुन्य संक्या से भाग दिया जाए तो क्या और इस प्रकार के अन्य सवाल जिनके जवाब आज की तारीक में हम अन्डिफाइंड कहके छोड़ देते हैं वो शुन्य ने एक गैप रखा उसने का ये एक गैप है जिस पे की हमको अभी और सोचने की ज़रोत है इस पे भी काफ और रही नहीं शुन्य एक ऐसी संक्या हमारी रही जिसमें अगर हम देखें तो जब हम समानी करण करते हैं अगर आप देखें तो जब हम समानी करण करते हैं तो अकसर हम इस तरह की की बात बोलते हैं कि अच्छा कोई दो संक्याओं को जोड़ने अगर हम जोड़ते हैं प् प्लस बी करें चैह बी प्लस ए करें परिणाम एक जैसा आता है घो समानी में हम क्या करते हैं अधिकतर संख्यायों के बजाए एक सामानी कृत्व करें के इसमें हम सभ्री करें kan शुरने का इस्तेमाल भी तो यह संख्या ने अपना एक इस्थान बनाया पूरा का पूरा गनित में अगर हम इसको देखें तो इसके गुणा और भाग के अपने एक स्वरूप है स्वरूप का मतलब यह है वहां पर इसका अपना एक प्रियोग है जैसे अगर हम गुणा को देखें तो यह गुणा के दो धारण में दिखा रहा हूं। जिसमें गलतियां हैं न। जैसे 23 और 36 को अगर हम गुणा कर रहे हैं अपस में और हमको यह जो जीरो का भाव है और जीरो का इस्थान है और उसका जो मान है इसके बारे में अगर जानकारी नहीं है तो इस तरह की गलतियां हम करते हैं तो यह जो पहला 23 गुणा 36 वाला है यह 0 के उस वरूप की समझ का ना होना उसको दर्शाता है वही पर अगर हम दूसरा देखें जहां पर 137 को हम 23 से गुणा कर रहे हैं तो वहां पर अगर हम इसको देखें तो हमें पता चलता है कि हमने दो जगा पर एक ही जैसे चन्नों का प्रियोग करा है जो की X, कटा, गुणा, कुछ भी कह लिए यह दोनों जगा पर सेम है तो यह बच्चों को या किसी को भी इस बात पर कंफ्यूज करता है कि यह दोनों के माइने एक है या अलग है तो शुन्य की समझ यदि किसी को होती है और वो शुन्य की समझ के साथ यदि कोई आता है तो वो इस तरह की जो गलतियां हैं या इस तरह की जो संकेत हैं इनको समझने में फिर कटनाई नहीं महसूस करते हैं इसी प्रकार अगर हम भाग को भी देखें, तो जैसे 284 को 4 से भाग देना था तो 4 से भाग दे रहे हैं, तो हमने वो कट-कट लगा दिया, 4 सते 28 करके घड़ा दिया, अभी जो कट थे इसका क्या मतलब है? तो क्या ये शुन्य थे और आखिर में शुन्य लिखते हैं क्यों शुन्य लिखते हैं पहले क्यों नहीं लिखते हैं तो ये इस तरह के सवालों के जवाब तब आते हैं जब हम शुन्य पे एक भैतर समझ के साथ तयार होते हैं ऐसी अगर हम देखने की कोशिश करें तो दूस तो कर दिया और दोनों को कातने के बाद 21 में से 21 गयां तो दो कटे तो लगा दिये लिकिन यह 24 कैसे नीचे उतरके आ गया अब यह उतर के आना ना आना यह एक अलग प्रक्रिया का परिणा लेकिन उस परक्रिया में एहम हिस्सा एहम भूमी का शुन्य की है। उस शुन्य की समझ उस उन्य का स्थान की समझ यहां पर मदद करती है कि वो इस पूरी की पूरी परक्रिया को अच्छे से समझे और इस इस खास तरह के अलगोरित्म में उसको कर पाएं तो यह कुछ बाते हैं इसके लावा और कई बाते हैं जिसके चलते हमारा जो जीरो है वो हमारे लिए एक किसम से हीरो के जैसा है यह नहीं होता तो शायद हम काफी चीजों से भी जूज ही रहे होत इसमें अगर हम आगे बढ़ें तो आगे बढ़ने में हम यह दिखते हैं कि यह जो जीरो है इसके माइने क्या है हमारे लिए इस बात पर कई कई साथियों ने सवाल भी पूछे हैं कुछ बातें इस तरह की आई भी है कि अच्छा जीरो का माइने कैसे देखा जाएं जीरो क कुछ नहीं कहना कितना गलत है कितना सही है जीरो को कैसे बताया जाए कैसे समझा जाए कैसे समझा जाए अब यह जो इतने सारे सवाल है इन सभी सवालों के जवाब मेरे को लगता है कि एक कोशिश रहेगी बात करने की लेकिन वो जवाब हमको यह जो पूरी बात्चीत है इस जीरो मायने क्या तो ज्यादातर जो कहना होता है आम आदमी का भी और किसी ज्यादतर शिक्षक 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 आए आप लोग शायद उसमें हो या ना हो लेकिन ज्यादतर शिक्षक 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 हों में भी और ज्यादतर आम लोगों में भी कहते हैं कि जीरो तो अगर कुछ नहीं, तो क्या इसका कोई दिक्कत है, जीरो मैंने तो कुछ नहीं होता, मेरे सामने कितने पैन पड़े अभी, तो मैं कूँगा एक भी नहीं पड़ा हुआ, या मैं कूँगा कुछ नहीं, तो अब ये जो कुछ नहीं कहना है, ये कितना सही है, और अगर इसक चीज की संफूर्णता में समझ बन पाई या नहीं बन पाई उस पर निर्भर करती है तो इसी लिए खाली इतनी सी बात पर कहना कि अच्छा जीरो माने कुछ नहीं ये कहना ठीक है या गलत है इतने का जवाब दे पाना थोड़ा मुश्किल होगा क्योंकि जैसी हम कहेंगे कि कुछ नहीं तो उसके पीछे की पूरी अगर एक समझ हम लेकर आ रहे हैं तो शायद हमको लगेगा कि नहीं या ठीक तो है लेकिन कभी-कभी ऐसा रहता है कि हम उसकुछ नहीं को कुछ ज़्यादा ही इस्तेमाल कर देते हैं वह हमारे लिए तो बड़ा आसान होता है क्योंक हैं लेकिन बच्चों के लिए बड़ा मुश्किल हो जाता है जैसे में दों लगता है कि कुछ उधारनगर में रखने की कोशिश करूं मैं जैसे मान लीजे कि कोई संक्या है । तीन हजार पांच है इसको लिखना कैसे हो तो एक तरीका यह ओशकता है कि आप पहले इकाई- आपने बोला है तीन हजार तो यानि कि हजार के नीचे आएगा तीन और फिर आपने बोला है पांच तो यानि कि पांच क्या कि ना तो सो बोला ना पचास बोला तो पांच यानि कि पांच वो इकाई के नीचे आजाएगा अब जो बची भी खाली जगाए हैं जहांपर कुछ कुछ भी नहीं है वहाँ पर जीरो लिग दिया जाए एक तरीका मैं ऐसा कहके यह नहीं कह रहा हूं कि यहां पर मौझूद जितने साथी हैं या वो सारे के सारे ऐसा करते होंगे लेकिन ऐसी कुछ या जैसे हम कहें कि अच्छा स्थानी इमान की समझर के लिए विस्तारित रूप को समझना जरूरी होता है तो ये विस्तारित रूप को समझाय कैसे जाए तीन 24 में 3 का इस्थानिय मान क्या होगा तो पहली बात तो यह समझ में आती है कि अगर बच्चा उसको पढ़ पा रहा है और उसकी समझ है तो वो तो पढ़ते ही बता पाएगा कि 300 में 3 का इस्थानिय मान 300 तो वो उसको बता पाएगा लेकिन कई बार इस तरह की भी चीज़े इसका दहाई का यह पांच का स्थानीमान क्या क्या है तो यह पांच हजार दो जगह पे जो पहली जगह है उसका आगे किति सन्क्हा हैं तो अगर बच्चा एक पैटन निकाल के एक समझ के बाद इस तरीके से अपने लिए कुछ कर लेता है तो वो ठीक है लेकिन वो उसको भी समझा पाए यह ज्यादा कि इस्थानी एमान का माहने का है तो थोड़ा आगे बढ़ते हैं यह कुछ प्रैक्टिसेश हैं हमारी जो हमको देखने में आई कुछ लोग ऐसा करते हैं तो अब अगर ऐसा कुछ होता है इस तरीके से अगर जीरो के साथ सुलूक होता है हमारे हीरो के साथ हमारा हीरो जिसने हमारे लिए इतना कुछ कड़ा इतने लंबे संगर्श के बाद जो हमें मिला इतने मूलेवान चीज जो हमें मिली उसके साथ अगर ऐसा होता है तो उसके परिणाम कैसे देखने को मिलते हैं तो उसकी तरफ अगर हम बड़े तो जैसे जीरो मैंने कुछ नहीं अगर हमने बोल या उस तरह की समाज हमने रजदी जिसके अग्जामपल उधारण मैंने अभी रखे हैं तो जैसे हम देखते हैं की बच्चों को बोला की अच्छा दो सौ पन्द्रा लिखो तो दो सो पन्द्रा तो लिख देते हैं लेकिं जैसी नको दो सो तीन लिखने के लिए क oppressed तो वह 203 को 23 जैसा लिख देना ये क्यों हो रहा है इसके पीछे हमको थोड़ा सा सोचना चाहिए तो शायद बच्चे के जहन में बच्चे के दिमाग में बच्चे की समझ में ये बात बैड़ गई हो यार जब कुछ नहीं है तो उसको लिखने का फायदा क्या है तो उसने 23 ही लिख इसे तो नहीं बोला जा रहा तो इसलिए उसने उसको वैसे लिख दिया तो अब ये पूरी की पूरी संक्या की समझ और उसमें जीरो की उपियोगिता को इस्थापित करता हुआ एक केस दिखता है बच्चों के रिस्पॉंस में शायद आप लोगों के यहां भी ऐसे कुछ जिखते हूं यह नहीं भी ढिखते हूं तो नहीं दिखते हूं तो यह तो बहुतलि बहुतर इस्थी है जैसे बच्यों को बोला जाता है कि 149 के बाद 139 के बाद अगला नंबर क्या होगा यह शुरुआति बाच्ची दम कर रहे भी अगर तो वह उसको उसको ड़ता है कि ये तो एक तीन नो है तो नो के बाद दस आता है तो एक तीन दस लिग दिये अब इसको कैसे समझा जाए यहां पर उसने कौं सी समझे जो छोड़ी यहां पर कौं सी समझे जिस gera का्म करने की ज़रते हैं यह किस तरह की परक्रियाओं का परिणाम है इस पर हमको थोड़ा सोचने की आवशक्ता पढ़ती है 2010 से पहले पहले वाले उधारण का ही उल्टा है 2010 लिखावा है इस से पहले की संक्या कौन सी होती है तो 209 लिख देता है क्योंकि 10 से पहले तो 9 ही आता है तो लिख देता है या लिख देती है लड़का लड़की दोनों पे समान रूप से लागू है तो ये एक तरह का बच्चों के साथ कुछ पैटर्न देखने को मिला है या है कई बार अगर हम देखें पढ़कर उनकी तुनला भी की जा सकती है जिस पे काम शायद नहीं किया होता तो हमेशे ये बोला जाता है कि पहली संक्या देखो और पहली संक्या को पहली संक्या से मैप करो जो बड़ा होगा वो आजाएगा तो यहाँ पर 9 बड़ा है एक से तो इसलिए उसने अठाणवे को बड़ा बता दिया तो यह कुछ उधारन है और यह ऐसा नहीं है कि जहां भी अब्जर्व करा गया तो उनकी पूरी की पूरी क्लास में ऐसा हुआ लेकिन हाँ ऐसा जरूर हुआ है कि वहां के 20 से 40 परसंट के बच्चों में इस तरह के कुछ-कुछ पैटर्न देखने को मिले हैं जैसे उधारने जे पहले भी जिया था कि 67 में 6 का मान कितना है यह अगर पूचते हैं तो बच्चे बोलते हैं 6 बहुत कम बच्चे हैं भूल पाते हैं कि इसका मान 60 है तो स्तानिमान कितना होगा च्छे के आगे एक एंगे तो जूरो प्रक्रिया पूरी की पूरी हम कह रहे हैं जिसके और हमको काम करना चाहिए जहां पर हमको जीरो को पूरे एक महत्तों के साथ establish भी करना चाहिए वो थोड़ा सा छूड़ती भी दिखती है तो zero जो हमारा hero है वो बहुत उदास है वो बहुत परिशान है वो इस बात को लेके परिशान नहीं है कि मेरे को लोग कोई मेरे को बोलते है निलिबटेशन नाटा मेरे साथ ऐसे शब्द लगा देते हैं या कोई मेरे को zero कहके किसी का मजाक उड़ा देते हैं वो इस बात को लेकर कम परिशान है वो इस बात को लेकर ज़्यादा परिशान है कि जहां मेरा जन्म होने में इतना समय लगा वहाँ पर मेरे को आज भी उस तरीके से नहीं देखा जा रहा जिस तरीके से मैं को देखा जाना चाहिए तो ये एक बात है जिस पर कि हम आगे बढ़ते हैं और मैंको लगता है मेरे लिए तो वो दूसरा वाला आसपेक्ट भी उतना ही इंपोर्टन्ट है जहांपर कि किसी को भी बोला जा रही है तो निल है विलोगों तो निल भी मतलब जीरो ही तो जीरो का ही समयनार्थी निल शब्द है कहीं और उसको निल का जाता है हम उसको जीरो कहते हैं हम अपनी हिंदी में शूने कहते हैं तो किसी को निल कह देना इसका दिमाद तो जीरो ह है लिखा raped निए किन वर में कैसे उप्योग करते हैं और उसकी वाकई हो न쁘ी की नहीं होने करा दे कि है एक दूसरे इन सान को चाहे वो मुझवें चोटा है जब घड़ा है उसको क्या इसे तरह है के साथ लाना चाले की लाना चीए तो देख सकते हैं परिख्षाओं में जीरो आ जाता है तो फिर वो लाल रंग से उसमें कुछ लिग दिया जाता है तो वह बड़ा आसान होता है लाल रंग करना लेकिन लाल रंग दिमाग पर और दिल पर बच्चे के चा जाता है, उसको हटाना बहुत मुश्किल हो जाता है, खेर, मैं यहाँ पर रुकता हूँ, क्योंकि मिलेको जीरो, जिस बात से नाराज है, उस बात पर आगे बढ़ना है, वो कह रहा है, मिलेको वैसी समझा जाए जाए, तो अगर जीर जीरो को एक संख्या के तौर पे समझना, और दूसरा, जीरो को एक इस्थान धारक के तौर पे समझना, एस नंबर, जीरो को समझना, और एस प्लेस होल्डर हमको जीरो को समझना, बहुत जरूरी है, एक नंबर के तौर पे अगर हम देखें, तो जीरो कभ हमारे सामने आता तो यह तब आता है जब हमारी शुरुवाती कख्षाएं चल रही होती है यानि कख्षा एक में है कख्षा एक में अगर हम देखें तो पार्ट एक को छोड़ दें तो दूसरा तीसरा पार्ट आपका कहीं न कहीं जीरो तीसरा चौथा पांच वा यह जीरो की और बढ़ना कि और उनका लिखा गया कि पीछे का तर्क क्या है उस पर हमको थोड़ी बातशीत करनी चीए ताकि वो हमको समझ जाए तो जैसे मान लीजिए जीरो को लेकर हमारी जो कख्षा एक कि कोई म्यूट करेंगे तो जैसे हम देखें अपनी किताब को तो वो एक कविता से शुरू करती है पांच रसीले आम टोकरी में रखे थे माला ने खाया एक कितने बचगे शेश तो अब ये पांच चीजों से शुरू करा एक खा लिया तो कितने बचगे चार रहे गए तो आम ये जो बच गया था एक कितने बचगे तो यानि की अगर हम इसको थोड़ा सा गौर से देखें और भी आगे की भी गतिविद्यों को देखेंगे तो यह यहां पर एक तो वो कह रहा है कि यहां पर इस संख्या को लाना होगा क्योंकि यह संख्या अपने आप में इंपॉर्टेंट है और यह संख्या किसी भी चीज की अनुपस् चारी है इसका मतलब ये नहीं कि कुछ भी नहीं तो इसका मतलब किसी भी चीज की अनुपस्ति थी अगर हम देखें आगे चलते हैं थोड़ा सा आगे चल के अगर हम देखें तो इसी तरह के उधारन कक्षैक की किताब में फिर और भी आते हैं इतनी पहर पता है और उसके बाद वह बता रहे कि जीरो को लिखना कैसे है तो अगर इसको हम समझने की कोशिश करें तो शायद और ऐसी अगर हम इसको आगे देखने की कुछ भी करें तो जोड और घठा में भी याखिए जोड़ गठा के तीसरे और चोथे चैप्टर में कखषा एक के वहाँ पर भी इसको लाता है कि दो किताबे थी और इसमें कुछ किताबे नहीं थी न कि उनको मिलाया तो कितनी केताब होगे दो एह यह packs निए और उसमें एक भी टमाटर नहीं जुड़ा तो कितने यह को संख्या में हमारे संख्या के लिए जहाँ पर कि कोई चीज नहीं होगी तो वो नाम है शुन्य, जीरो, निल, सिफर, नल, नौट, कुछ भी तो वो संख्या को वैसे इंट्रोड्यूस करने की पूरी की पूरी बात्चीत होती है और आगे चलके जैसे जैसे उस पर समझ बनती है तो फिर वो लिखित स्वरूप में आड़े और खड़े में जीरो के साथ का जोड़ कराना सिखाते हैं और इस तरह के कुछ उधारण और देखने को मिलते हैं सिमिलरली घटाने का भी उधारण अगर आप देखें चार टमाटर थे इनमें से एक भी टमाटर हमने निकाला नहीं तो हमारे पास कितने टमाटर बजगे यह इसको देखें तो तीन में से कितना घटाएं कि हमारे पास तीन ही रह जाएं कि इसमें से दो को घटाने पर हमें कुछ भी नहीं मिलेगा मतलब एक शुन्य मिलेगी तो अब यहां पर कौन सी संख्या है कि जिसमें से कि हम दो ही संख्या को हटा दें तो वह शुन्य बन जाएं तो यह एक पूरा का पूरा प्रक्रिया जो रखी गई है इसको अगर आप समयकन की और भी बढ़ रहे हैं तो जैसे NCRD की टेक्सबुक में चैप्टर नंबर 13 और उसके आखरी के साथ पन्य उनको अगर हम देखें तो वह बड़े क्लियरली हमको समझाते हैं कि इस पाठे पुस्तक को ऐसे क्यों लिखा गया है जैसे वह यह कहते हैं कि किताब पर आ फिर उनसे पूछना चाहिए कितनी है एक चली गई है ना अब कितनी बज गई एक और चली गई अब कितनी बज गई और अब जब सारी की सारी चली की एक रह गई थी वह एक भी चली अब कितनी रह गई तो शायद बच्चा कोई बोल भी सकता या नहीं भी बोल सकता तो यह पर बच्चे को बताना चाहिए कि कुछ भी नहीं बची यानि की कुछ भी नहीं बची तो यानि की शून्य कितनी वस्तुएं हैं शून्य वस्तुएं हैं तो शून्य यानि की संख्यात्मक समझ शून्य की उसके साथ हो जानी चाहिए जैसे पैन है तो शून्य पैन है टेबल में तो उसके साथ पिर उसको संख्या कार्ड में लिए जा किया जाएगा इसको लेके हमको बहुत धोश तोर पे काम करने की आवशकता है कि आगे चलते हैं और फिर मैं थोड़ी सी बाचित और तरकों के साथ रखने की कोशिश करूंगा जैसे 0-1 और 1-0 जो हमने लिखा है तो इसका फर्क क्या है तो पहली बात तो कोई कहेगा यार अच्छा ये बताओ कि आप ये कौन सी पद्धिती की बात कर रहे हैं तो अच्छा ये बिल्गुल सही सवाल है अच्छा मैं दाश्मिक पद्धिती की बात कर रहा हूं तो दाश्मिक पद्धिती में 0-1 का मतलब तो एक ही होता है तो क्या ये दो अंक की संख्या है या एक अंक की संख्या है तो हम कहेंगे नहीं ये तो एक अंक की संख्या है क् इसको हमने बोला ये दस है तो क्या ये दो अंक की संख्या है कि एक अंक की संख्या है तो बोलेंगे नहीं नहीं ये दो अंक की संख्या है तो ये हम कैसे कह पा रहे हैं कि एक तरफ हम कह रहे हैं इन्हीं दोनों संख्यांकों का इस्तिमाल करा है और एक तरफ हम उसको कह रहे ह यहां पर हमको एक तो यहां पर हम किसता पर॥ को शुरू होती है इस पर workernt मैं आगे बढ़ते वे थोड़ी बाते रखता हूं जैसे माल लीजिए कच्छा एक में ही चप्टे 7-8 में अगर आप देखें तो कहते हैं कि पुस्तक पर काम करने से पहले कुछ करना होगा पुस्तक पर काम करने से पहले कुछ करना होगा जैसे 20 तक की गिंतियों पर बच्च वो उसके उपर उसे बातचीत करें, तो इस तरीके से उनके साथ बात करना, उनके साथ तीली बंडल या इस तरह का चीजों के साथ उनको खेलने के मौके देना, उनको बंडल बनाने के मौके देना, जिनको हम गूत सकते हैं, एक साथ बांद सकते हैं, तीली को भी, तीली है यह कितने हैं तो तो थे 一ंफ तरह की कि उन्निस तक के संक्याओं के साथ तीली बंड़या इस तरह के अन्य टी लम् वे चाहसे हमारे पास नींगोग हैं उसके साथ जब हम काम कर चुके होते हैं और हमको लगे कि फिसकर समझे लग गए तो हमको आगे बढ़ना चाहिए और आगे बढ़के बच्चों के साथ कुछ गतिव वीदियो को करना चाहिए जो किताबों में दी गई जैसे वो कह रहे हैं कि पुस्तक में अगर काम करना है तो उधारन में यहां लाजिता हूं जैसी यह में बंडल कि दसका एक बंडल से दिखाए जायए लंगा चैरी का दसका एक बंडल ऐसे दिखाए जाए ये पहली शुरुवाती समझ के लिए इस बात को रखा गया है इसके आगे अगर हम देखे तो पहले तो बंडल दिखाए गए अब उन से वह गॡूपिंग करवाई जा इसी को आगे देखें तो अब वो यहाँ पर अगर आप देखेंगे गोर करेंगे तो यहाँ पर उन्होंने उसको लिखना शुरूर कर दिया है और यहाँ एक बाहत जो बहुत महत्वपूर्ण है वो यह है कि उसने सबसे पहले दस लिखना नहीं सिखाया यहाँ पर उसने अभी तेरा से शुरुबात करी है यानि कि एक घेरा जिसके अंदर दस आईक्स्क्रीम आ गई है और तीन खाली पड़ी रही है तो उसमें कितनी इकाई हैं और कितनी दाई हैं कितने दसके हैं तो एक दसका घेरा बानावाए है और खुले कितने हैं वो तीन है ऐसी वो लालडेंग को लेकर लिखेंगे ऐसी वो अन्य चीजें जो दी गई है कटोरी वगरा उनको लेकर लिखेंगे और इसको फिर आगे बढ़ाए जाएगा तो दस एक, दस पांच, दस तीन, दस नौ तो ऐसे करके उनको संख्या बोलनी भी समझनी होगी और संख्या कर ल पाता है इस बात को कि खुली तीली आपके पास नौ थी, नौ में जैसे ही आपने एक तिली मिलाई, तो ये एक बंदल बन गया दस, यानि कि यहाँ पर क्या कोई खुली तीली रह गई? तो कहते हैं, नहीं。 तो कितनी खुली तीली रह गई? जी, एक भी नहीं. तो एकाई सोनने आएगा कि हमारे पास एक खोली तीली नहीं रह गई और हमारे पास एक बंडल पूरा है उस ही को आज़े बढ़ाते हैं ज जब कै committee की सोनने दो का आती हैं तो इसमें अगर मूल सिधान्त को पकड़ने की कोशिश करें तो इसमें अगर हम एक मूल सिधान्त को पकड़ने की कोशिश करें तो वो मूल बुद्ध सिधान्त जो सीखने सिखाने का प्रात्मी किस तर पे गनित में माना जाता है वो मूल सिधान्त है ELPS यानि की अनुभव, भाशा, चित्र, प्रतीक बच्चों को ज़्याद से ज़्यादा अनुभव, अलग-अलग तरे के अनुभव दिये जाने चाहिए बच्चों को उन अनुभव के दोरान कुछ एक शब्दावलियों का प्रियोग करना सिखाया जाना चाहिए जैसे इस संदर्व में बच्चों के साथ कैसे शून्य को इंट्रोड्यूस करना है देखिए ये जो सवाल है कि इंट्रोड्यूस कब करना है पहले बताते हैं जीरो, दो के बाद बताते हैं जीरो, तीन के बाद बता हैं, पांच के बाद बता हैं, नौ के बाद बता हैं बच्चों में संख्या की समझ बनने लग गई है, तो संख्या की समझ वस्तों के साथ रेलेट करते वे उनकी समझ बनने लग गई है, तो वैसे वैसे हमको उसी समय उनके साथ उन वस्तों को कम करके संख्या को बताना और फिर इस पे लाना कि अब ये वस्तों नहीं है, तो क्य तो यह आप पांच के बाद भी कर सकते हैं यह आप नौ के बाद भी कर सकते हैं आप छे के बाद भी कर सकते हैं आप चार के बाद भी कर सकते हैं लेकिन चार पांच से पहले नहीं करें तो बेदर क्योंकि पांच तक की समझ बनाने के लिए एक ठीक ठाक समय हमको चाहिए होता है NCRD की किताब इस बात को रिखांकित करती है कि हम हमारे अगर दस दिन भी बच्चे की दस की समझ बनाने में लगते हैं दस दिन का मतलब दस पीरियड तो हमको वो दस दिन भी लगाने चाहिए क्योंकि कि यह एक इस्थानी एमान की मूल भूत समझ की नीव है तो ऐसे में हमारे महत्पून ही हो जाता है कि हम इस समझ पर काम करें तो अब अगर हम यह कह रहे हैं कि अनुभव हो जाएं बच्चों के पास भाशा का प्रियोग कब कैसे करें कब उस बंडल को हम दहाई कहना शुरू कर दें कब वो जो खुली दीलिया हैं हम उनको इकाई कहना शुरू करें यह इस बात पर निरबर करता है कि हम बच्चों के साथ वो अनुभव कितना कर पा रहे हैं कॉपियों पर ले जाकर काम करने की बात नहीं करते हैं तो हम वहाँ पर यह करते हैं कि बच्को comes पहले जर कवी में नवभविव दिये गए हैं उन नवभव के साथ does अंहरे बच्चों के साथ गलैक बोर्ड पर कुछ चित्र जो इस तरह के अनुकों उन्होंने लियें टीन्स ब्लॉक है तो ब्लॉक का एक चित्र आना चाहिए एक रॉड बन जाए दस वाली एक स्क्वायर बन जाए जो कि उनका छोटा वाला ब्लॉक क्यूबिकल ब्लॉक है अगर बंडल चीली करा है तो ऐसे चित्रों उनके बना के दिखाएं और उन चित्रों के आधार पर उस संक्या की समझ को बनाना चाहिए और उसी चित्र के साथ हमको परतीकों को भी ले आना चाहिए तो इसका कोई ऐसा समय सीमा नहीं है कि इतना समय हम अनुभव पे लगाएंगे और इस समय के बाद हम फिर भाशा पे लगाएंगे इस समय के बाद फिर हम चित्र पे जाएंगे और इतने समय के बाद हम इसको परतीक पे ले जाएंगे ये एक शिक्षक होने के नाते हम सब के अंदर ये काबियत होती है कि हम अपने बच्चों को को देखें उनके साथ क्रिया कला करते वैं समझें कि वो किस हद तक चीजों को समझ पा रहे हैं उनको बता पा रहे हैं तो यह जो मूलबुत सिद्धांत है यह अनुभाव भाशा चित्रप्रतीक का यह काम आता है प्रात्मिगनत में सबसे ज्यादा कई लोग यह समझते हैं क कि बात्चीत करना यह तो भाशा का काम है तो यह इस इस मित को हमको हम सब जो अभी जुड़ेवे हैं कमसे कम हमको और हम यह शायद मानती भी होंगा कि यह मित है कि बात करना है ना अपनी बात को लिख के प्रकड़ करना अपनी बात को आगे बढ़ाना यह सारी की सारी दक् बच्चों के साथ जब हम बातचीत करते हुए उनके घर के अनुभवों को इसमें जोडते हैं और उन अनुभवों को जोडते हुए हम उस बात को आगे बढ़ाते हैं तो बच्चे उससे अपना जुड़ाओ ज्यादा महसूस करते हैं अन्य था एक रूटीन तरीका जिसमें की बच्चों के सामने सीधा संकेतों को लाया जाए और उन संकेतों के साथ काम करा जाए वो बच्चों को बहुत ज़्यादा दुविधा में डालता है बहुत ज़्यादा उनको उसके साथ जूजना पड़ता है और कई बार यह परिणा के बाद नहीं समझा पाते तो एक जुंचलाट किसी न किसी रूप में निकलती है और वो बच्चे के एक एक emotional उसके पार्ट को hurt करती है जिसके चलते वो फिर विज्जाले आने में लगता है या लगती है तो किस तरीके से इसको करा जाए किस तरीके से इसको देखा जाए हमें या लगता है जो लेकर जो 對Dous बाते हैं और बच्चे को हटाके एक तरीके होता है हूा य कुछ अभी मैं duż दस बाते हैं तो उनमें आप बच्चे को हटाके व्यक्ति कर लीजिए और अपने अनुभव को देखिए हर व्यक्ति सीख सकता है य हर व्यक्ति सेक्ठाएण को लेगा हर वेक्ति के सीखने की अपनी एक गती होती है हर वेक्ति के सीखने का अपना एक तरीका होता है तो अभी यह जो हमने बात्सीत करी है तो यह हम पर लागू होता है यह जरूरी नहीं कि हम जितने भी लोग जुड़े हैं जितने भी साथी जुड़े हैं हम समने मैंने यहां से क कर पाया होंगे अपने लेकिन लेकिन यह सारी बात और बच्चों के साथ भी उतनी ही वैलिड है इस बात को हमको समझना होगा हमको को भि उतने ही मौके देने होंगे सवाल जबाब करने के बातिचीत करने के जतने मौके हमको लगता है हमें चाहिए मुझे लगता है कि अभी यह जो बातिचीत मैंने रख देया हैए दो तीन सिखाना जो हो इसको और ठोस तरीके से कैसे देखें क्या कोई plan नोग lift के बना सकते कि कैसे करें और एक ठोस प्लाने के बाद क्या हम इसको कर बर Tapac तरकों को समझने के बाद कुछ गती विधी जो कहता है पाट्टे-पुस्तक से बाहर पहले बहुत कुछ किया जाना जुरूरी है उसके लिए कुछ योजना बनाएं और फिर उसको किताब पर लाएं परतीकों पर लाएं संकेतों पर लाएं और चित्रों पर लाएं तो वो ज जीरो तो एक ऐसी संक्या है जिसका आना हमारे गणित के जीवन में हमारे जीवन में आना आने में बहुत समय लगा है उसके आने से हमारे को बहुत सारी सुविधाय मिली हैं बहुत सी चीजे सहज हुई हैं तो अब हमको बच्चों के साथ अकर इस जीरो पो लेके जाना है तो उनको भी उतना ही सभाइक देना होगा और वो बच्चे उसके साथ उतने ही प्रियोगात ग्रूप में आप आए हम बच्चों के साथ सब्सक्तमाइब कर पाएइज बच्चे नौ तक तो हमने लिख दिया अब ये बताओ कि 10 कैसे लिखे हैं यह नौ तो हमने लिख़ दिया आडह भी लिट्ट क्रोर्ड दिया झाल लिए अब तो यहां कुछ भी नहीं आप मैं क्या लिख tam न है तो आपके पास अनुच्ण कि आरा मानना है आपके पास उनुभभ जरूर होंगे तो शायद ये एक मेरा समरी है मैं फिर क्या रहा हूं जीरो माने कुछ नहीं कुछ भी नहीं इस बात का इस पे निर्भरता बहुत जादा है कि उससे पहले क्या-क्या बातें किस तरह के संदर्व में किस तरह के माइनों में उस पे बातीत हो चुकी है खाली इतने भर से कह देना कि जीरो कुछ नहीं कहना ठीक होगा या नहीं ये ठीक नहीं होगा दूसरी बात जीरो को लेकर अगर कक्षा कक्ष में जाना है तो कब उसको इंट्रूइस करें तो मुझे लगता है कि कम से कम पांच तक की संक्या समझ के बाद अपने बच्चों को देखते हुए हम ये निर्णे खुद ले सकते हैं कि हम लोग कब जीरो को इंट्रूइस करें किताब उसको कहती है कि 9 के बाद हमको इंट्रूइस कर देना चाहिए क्योंकि 9 के बाद 0 का आना 10 के बनने में मददकार होता है वो इस तरक के साथ आते हैं पर एक शिक्षक होने कोई इस पूरे के पूरे संभोध को इस पूरे की पूरी अवधार्णा को कैसे बिल्ड करें और अंतिम बाद में ये कहा रहा हूं जीरों को सिखाना है सीखना है या किसी भी प्रात्मिक स्थर के संबोद कर सीखना जिखाना है वह हम लोग कि यानि की अनुभव भाशा चित्र प्रतीक के थुरू करें इस सिद्धान को मानते वे करें तो वह बहतर रहेगा तो उससे ज़्यादा वहतर परिणाम भी मिलते हैं बच्चों को बच्चा ना समझें बच्चों को एक इंडिवीज्योल के तौर पे समझें और उनके साथ उसी तरह का विवार करें जिस तरह का विवार हम अपने बच्वन में अपने बड़ों से अपेक्षित करते थे तो मै अपनी बात को यहां पर थोड़ा विराम देता हूं और उत्तम भाई इसके आगे अगर आप विवार्चित करना चाहते हैं या कोई साथी विवार्चित रहना चाहते हैं तो फिर मैं अपने आपको यहां पर